अगले आधे घंटे तक आपके सवालों का सबसे बड़ा मंज तयार है अगर आपने कमोलिटी में ट्रेड किया है या फिर नया ट्रेड करना चाहते हैं जानना चाहते हैं कि आपके लिए कहां पर कमाई के मोके बनेंगे तो आप सवाल पूछिए नंबर आप नोट कर लें जिस नंबर पर आप कॉल कर सकते हैं 022-2300-1634 इसके अलावा आप 022-2300-1635 पर भी अपना सवाल पूछ सकते हैं चलिए सवाल जब आपका सिलसिला शुरू करेंगे लेकिन उस्ते पहले बात करते हैं क्योंकि खाने के तेल की कीमतों में तेज गिरावाट आई है और डिमांड चुकी जो 25 परसेंट तक कम हुए हैं ऐसा कहा जा रहा है और उसका इंपेक्ट हमने प्राइस के उपर देखा है और मजदूरों की कमी से भी उत्पादन के उपर इंपेक्ट पड़ा है इस पर बात्चित करने के लिए हमारे साथ फोन लाइन पर हैं अंग्शु मलिक जिप्टी सीएओ हैं अधानी विलमर के अंग्शु मलिक जी बहुत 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 स्वागत थे आपका जी बिजनेस पर लॉकडाउन के बीच कैसा कारोबार चल रहा है आप लोगों का इडिबेलबर इंडिस्ट्री का डिमांड कैसी है सप्लाई कैसी है शुरुआत से जब से लॉकडाउन हुआ है हम लोग का फैक्टरी कोई भी बंद महीं हुआ क्योंकि हम लोग सब एसेंशयल कमॉडिटीज में है और सिप्लाई चेन हम पूरा कोशिश किया है कि जितना हो सके हम लोग गे क्योंकि हमें मालू हैं कि अज़िए परफिसर्ट लोग दिन रात मेहनत किया लेकिन वर्कर की कमी आज भी कमी मैसिस हो रहा है एंड वर्कर सभी प्लांट्स में उस परहमान में नहीं है जैसे पहले हुआ था तो आप अगर देखेंगे कि 60% से 70% का फैक्टरी एंड इसके ज़्यादा मुश्किल हो रहा है क्योंकि आसपास के लेबर काफी लोग चले गए है और काफी लोगों का क्वारंटाइन हो रहा है और समय समय पे रुकावटा रहा है अज तेम तीन दिन फीक चल रहा है तो फोर्त डे हो सकता है कि जहां से उन लोग आता है वो असे एरिया को यह तो ओड़ा हो गया है तो और ड्राइवर लोग अखेला जाना नहीं चाह रहे थे क्योंकि रास्ते में उनको खाने का कोई सामान नहीं, कुछ नहीं, एक पंक्चर हो जाए टायर तो उसको रिपैर के लिए कोई जगा नहीं, तो कोई भी आदमी इंटरस्टेट मुव्मेंट से डर रहे थे, अभी वो सिचुएशन अच्छा हो गया है, काफी हद तक, और सप्लाइचेन मैं कहूंगा कि 70-75% नॉर्मल हो गया है, पर अभी जो दिक्कत है कि हमारे पास जो वेरा उसे, वहां पे तो हमने माल पहुंचा दिया है देश में, लेकि वहां से जब हम अंदर जाना चाहते हैं, समन इंटर डिस्टिक्ट मॉव्मेंट में कहीं कहीं पे रुकावट है, और अवरॉल यहां पे हमारा 20-25% लोगों को हम लोग पहुंच नहीं पा रहा है, कंजूमर पैक देने में, ठीक है, ठीक है, ठीक है, यह दिक्कत तो है, यह सिर्फ आपकी दिक्कत नहीं है, यह सिर्प इंडिस्ट्री की दिक्कत नहीं है, बाकी इंडिस्ट्री के सामने भी यह परिशानी है, और आप लोग तो खुशनश्रीब हैं कि आप लोग एसेंशेल कमोलिट्री में हैं, तो आपको कम से कम कामकाश शुरू करने की इजाज़त तो है, लेकिन मैं आप से एक सवाल और प कामले उसमें कुछ कमी है, पहला तो डिमांड जो है, यह जरूर कम हुआ है, आप पुरा देश में जो डिमांड आप बड़ा बड़ा फिगर लेगें, तो 20 लाग टन हम लोग मैने के रिक्वार्मेंट है, उसमें से 25 परसंट समन लीजिए, होटेल, इस्टिट्यूशन, ब तक तो कटोती हुआ है, यह पूरा मिला के आपका समय लीजिए, वन मिलियन टन, याने 10 लाग टन, तो तेल का कम्जंशन कम हो जाएगा, चार महिने में, लेकिन घर का डिमांड फोड़ा बड़ा है, क्योंकि घर में लोग है, तो घर का खाना बड़ा है, तो घर का तो मुझे नहीं लगता है कि कोई शौटेज होगा, ठीक है, तो चलिए यह आप करें कि शौटेज नहीं है, सप्लाई परियाप्त है, आप करें कि डिमांड भी कम हुए है, बिल्कुल जाहिर है कि डिमांड कम होगी, क्योंकि बड़े-बड़े होटेल्स बंद हैं, लोग फिर नहीं जा रहे हैं बाहर, तो वहाँ पर निशीत तोर पर डिमांड कम हुई होगी, अब मैं आप से आखरी सवाल एक और पूछना चाहता हूँ, सप्लाई चीठ ठाक है, डिमांड कम है, तो कुछ आप लोग प्राइस कम करने जा रहे हैं क्या? फिर आप कशना चाहता हैं, ये सब पांट करते हैं, और इन लोग का तो पांड का जरूर बाट कम हुआ है, इसलिए उनका ना तो कम हुआ है, तो मैं समझता हूँ कि अधर और भाट परसंट, 5-8 परसंट दाम तो गिरावट आया है लास्ट एक मैने मैं, और आगे भी लग और लोग तो इंपोर्ट करते हैं और माल आगे देते हैं तो हम लोग का ऐसा कुछ नहीं की अगे इंपोर्टेड ऑईल का भाउग कम होगा तो वो हम पासां कर देते हैं सिधा सिधा उसके कोई देरी नहीं करते हैं क्योंकि ये हम नहीं पूरे इंडस्ट्री ऐसा करता है इसलिए हमको भी पास्ट रहना पदा it बांको आपको घटाना पड़ेगा तो कोई भी हूँ डाम कम होने की सम्भाबना है क्या बेंखे कुस तो डाम कम हुआ है एक महिने में और आगे चलके भी मुझे लगता है कि कुस तो कम होगा अगे वी आपने काई कि तिन चार मेंने डिमांड कम रहेगी मेरा सीधा सवाल आप से यही है आप डिमांड कम हो गई सप्लाई ज्यादा है उसकी बात में अब नहीं कर रहा हूं मैं आप सीधे पूछ रहा हूं कि क्या कंजूमर के लिए आप लोग पैकट पैकड ओयल के दाम कम करने जा रहे हैं अगर डिमांड कम है और सप्लाई परियाप्त है तो अगले दो-तीन मेने में होगा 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 करने की दाम कम होगा ठीक है चलिए अची बात है करने कि अपना तेल रखना उनके लिए तो संफ्लावर में मुझे नहीं देखता है औक्टोबर तब कम होगा तब तक नहीं आता है तब तक तो संफ्लावर कम नहीं होगा बाकी सोया बीन और पाम जरूर लगता है मुझे थोड़ा बहुत करेक्शन डाउनवर्ड्स रहे है ठीक है ठीक है ओके चलिए बहुत शुक्रिया आप अंग्शु मलिक जी आपका हमारे साथ जुड़ने के लिए और एडेबैल और इंडिस्ट्री के बारे में बात करने के लिए कि आगे क्या हालात होने वाले हैं तो आपने अच्छी बात ये बताई है कि कंजूमर के लिए आगे खाने के तेल के दाम कम हो सकते हैं आगे बढ़ते हैं अब बात करते हैं खाने के तेल के बाद कच्चे तेल की क्रूड ओयल की क्योंकि गिरावट वहां पर भी है औ इस लेवल पे क्रूड में क्या किया जाए है तो एक रेंज में आ गया है वह मोटा मोटा ऐसा दिखता है कि साथ सो नब्बे साथ सो पचास निचे में बॉटम दिखता है और हजार रुपे आप पर ताइग कैप दिख रहा है तो मुझे लगता है बजार आने वाल एक दो जिनके लिए निखती डायरे में ट्रेड होने वाला है और जैसे जैसे एक्सपारी पास आएगा बजार का इनक और में भी देर वुट भी आ पासिबिलिटी कि शायद इस बार फिर से नेगेटिव देखने होने दो है अच्छा तो आपको लगता है कि इस बार भी हो सकता है कि कुरूट का मार्केट एक बार फिर से निगेटिव में जाए 850 के आस पास ट्रेड कर रहा है कच्छा तेल औ दो दिन में करीब करी 50 फीज़ी दम कम हो चुके हैं कुरूट के एक बार फिर से मार्केट भारी गिरावट के साथ आगे बढ़ रहा है और कुरूट को लेकर एक ख़बर ये भी आई है कि बॉंबाय स्टॉक एक्सचेंज यानि BSE ने कुरूट में नेगेटिव प्राइस म का इंतिजाम कर लिया है जिस बात को लेकर पिछले दिनों काफी चर्चा रही कि जब नैमेक्स में कुरूट माइनस 40 डॉलर तक लुड़का और उसके बाद जब नेगेटिव सेटिलमेंट हुआ MCX पर तो इसके उपर कई लोगों ने बड़ी आपती भी दर्ज की कि नेग मेकनिजम तैयार करना चाहिए निगेटिव प्रैसिंग का तो यह मेकनिजम अभी तैयार किया है बीएसी ने और यह 4 मई से इंफेक्ट लागू होगा कुछ साफ्वेर में बदलाव करने होते हैं टेक्निकल चीजें कि माइनस में भी भाव जाए तो वहां पर भी ट्रेड यहां पर हो पाए तो इस बात का इंद्जाम किया गया है अब देखना होगा कि MCX इसको लेकर क्या कुछ करता है लेकिन सचीन आपका क्या कमेंट है ट्रेड का प्राइस है यह या वाइट करें हैं भी प्राइस है और अभी अपस से भी हो सकता है और अभी अपस साइट के लिए कोई सिंगनल ऐसा कोई साइन दिखी नहीं रहा है जिसके बॉल सके कि यह बॉटम आउट हो गए तो अभी अभी अवाइट किया जाए इस काउंटर अच्छा ता आप करें कि अभी अभी अवाइट करना ठीक रहेगा बात भी ठीक है मार्केट बहुत ज्यादा पैनिक मूड में है बहुत तेज गिरावाट आ चुकी है और यह गिरावाट कहां पर थमेगी यह किसी को नह नहीं की थी तो बिल्कुल ठीक है कि अभी बड़े-बड़े अनलिस्ट भी यह अंदाजा नहीं लगा पा रहे हैं कि कूड का प्राइस आखिर आगे होगा क्या तो राजी भी गोल और सिल्वर में क्या जाए भी मतुंजे जी गोल ने बहुत ही मैटपून सब्सक्र को ब्रेक किया 46,100 पर एक अच्छा सपूर्ट लेवल ता पिछले सब्सक्राइब कर रहा था और आज लगातार उसके नीचे ट्रेट कर रहा है और कल भी इंपक्ट क्लोजिंग जो हुई थी वह चैनल सब्सक्राइब तो मुझे लगता है कि बजार में बिखवाली की जा सकती है रावन 46,000 पर बजार आए तो यह चैनल सब्सक्राइब और पहला जो टार्गेट रहेगा वो 45,800 रहेगा जो कि अभी तक एक सपूर्ट की दर आएक्ट कर रहा है और अगर 47,750 के नीचे बजार सस्थेन किया तो मुझे लगता है 45,400 तक भी बजार जो है नीचे में सब्सक्राइब का तो ओर आल ट्रेंड अभी for the 7-8 दिन के पोड़ा कमजोर रहेगा आपका सचीन सिल्वर के उपर क्या भी होगा चांदी में अभी आप क्या ट्रेट देख रहे हैं अगर M6 Market की बात करे तो around 300 points down आज के दिन में दिख रहा है market but comics market जो है कहीं कहीं सस्टेंड कर रहा है 15 डॉलर के आसपास में तो मुझे लगता है कि आज intraday के लिए अगर call लिया जाए तो buy on divs strategy better रहेगी अगर 41,300, 350 की range में प्राइस मिलते हैं silver के तो वहां से buy positions initiate करना चाहिए downside में 41,000 का एक stop loss रखना होगा और upside में 41,800 और 900 तक के भी levels जो है आज intraday में एक पर देखने को में सब्सक्राइब चलिए अब शुरू करते हैं सवाल जबाब पहला सवाल है बाबूलाल का अज मेर से हैं हमारे साथ अचा आप किसान है तो चलिए आपने बड़ा अच्छा सवाल और बड़ा अच्छे दिन में सवाल पूछा है आप किसान है तो आपके लिए अच्छी ख़बर ये है कि सरकार बहुत बड़े पैमाने पर चन्यकी खरीद करने जा रही है बड़ी तैयारी इसकी की गई है और लास्ट येर के मुकावले 50% से ज्यादा खरीद की योज़ना है सरकार की चने की और ये कोशिश है कि MSP के उपर चना पूरा खरीदा जा किसानों से तो किसानों को राहत देने की बड़ी तैयारी की गई है अगर आज हमारे साथ जो डेवलिंग फार्मर इंकम कमीटी के हेड हैं अशुक दलवई साब वो भी जुड़े थे और उन्होंने किसानों को इस बात का भरोसा दिया है कि आपको परिशान होने की जरूरत नहीं है आपको चिंता करने की जरूरत नहीं है आपकी पूरी फसल सरकार कोशिश करेगी कि अच्छे भाव पर ले MSP का भाव आपको मिले तो मैं तो आपको यहीं कह सकता हूँ कि जो आज सरकार के तरफ से यादिकारी बयान हमने दिखाया भी 11.19 बजे उन्होंने ये कहा है कि किसानों को अच्छा भाव मिलेगा इस बात की उम्मीद रखनी चाहिए ठीक है चलिए आगे बढ़ते हैं कुछ और कमोडिटी की बात करते हैं और कि वहां पर क्या एक्षेन होगा अच्छा इस भी नमारे साथ जैन साब जुड़ रहे हैं MP से पूछिए जैन साब जी पूछें जून का क्रूड आप प्लस करना चाहते हैं और आप जानना चाहते हैं कि कौन सा लेवल प्लस के लिए ठीक रहेगा राजीब जी पहले तो आप ये बता हैं कि क्या भी कूड में प्लस करना ठीक रहेगा और अगर हां तो जून के कॉन्ट्रेक्ट में किस लेवल पे बाइंग शुरू करनी चाहिए अगर किसी को प्लस करना ही है तो वजाए फूचर लेने के कॉल आप्शन भी है कॉल आप्शन से जा सकते हैं जून की कॉल आप्शन लेने या फिर फूचर खरीजा तो उसके साथ पुट के साथ प्रटेक्शन कर लें तो देख कि बाजार नीचे जाए तो पुट का एकलिस मैक्सिम्म प्रीमियम ही जाएगा और आपको प्रटेक्शन भी देगा बाकी ट्रेंड की बात है ट्रेंड अभी भी कंजोर है जून कॉंट्रेक्स की भी बात करूँ तो तेरह सो पचास का एक अभी एक सपोर्ट को कि हिम्मत नगर से भी एक को लार इस बाक्त वाक्त पूछिए पूछिए हिसे हमाट अगर चाहरी पूछिए अचिए पर सवाल पूछिए प्लीज़ का वाल्यूम कम करिये फिर सवाल पूछिए प्लीज केश्टर का बाव कब बढ़ेगा और कहां तक जाएगा ये आप जानना चाहते हैं बताइए सचीन केश्टर का क्या आउटलूख है आगे का केश्टर का आउटलूग अभी वी की नजार आ रहा है विकरज अभी चार्स पर आट्परेंट कोई असा इंडिकेशन नहीं है जिसके विज़े से बेस्टर बोल सकी की प्राइस और उपर जाएगा मुझे लगता है इवन डाउंसाइड में जो है एक बाद 3,700 और 3,650 ये ल अब हमारे साथ मुंबई से पूछे नितिन है अब हमारे साथ मुंबई से पूछे नितिन हाजी सर्व गुडिवनिंग मैंने कॉपर एक लॉट पूपर आपने शॉट किया है 406 के बाव पर आपने शॉट किया है कॉपर राजीव जी क्या किया जाए 406 के बाव पर इन्हों ने शॉट किया है बेचा है आगे की ररिनीति इनको क्या बनानी चाहिए अगला आप प्रॉट किया है सवाल है गोपाल का राजस्थान से पूछिए अजी सर नमस्कार पूछिए अजी सर गोवार पांच जार हो सकता है कि सर तीन साल पर ने गपड़ा है और क्रूड माइनस एक जार कम ते साएगा गोवार पांच जार चाहिए आपको क्रूड माइनस में चाहिए कैसे होगा अगर आपको पांच जार ले जाना है तो आपको क्रूड भी तो प्लस रखना पड़ेगा क्रूड आप देखिए कि जिस तरह से क्रूड में गिरावाट आई है उसके बाद गवार गम की डिमांड भी बहुत कम हो गई और उसका भी इंपक्ट हमने गवार पर देखा है तो राजीब जी क्या कहेंगे आप गवार पांच हजार ये पूछना चाहता है कि गवार पांच हजार और कुरूड माइनस एक हजार कब तक आएगा पांच हजार के डाम पूछा था तब भी हमारा कहना था कि गवार को पांच हजार जाने के लिए बहुत सारे पढ़ाव क्रॉस करने पड़ेंगे लेकि पहला पढ़ाव इस समय जो बजार का है गवार सीट का वो 3650-37 का ये एक हैं बैरियर है जब तक बजार इसको क्रॉस नहीं करेगा फिर उसके बाद लेक्स पढ़ाव एगा चारजार एक तालिस होगा और फिर प्यतालिस होगा तो ये जब तक इन पढ़ाव को क्रॉस करने के लिए गवार में मांग होना बहुत जरूरी है जैसा कि हम जानते हैं गवार का जो रॉफ प्रडाक्ट अगवार गम उसकी मांग क्रूड ओयल इंडस्ट्री से सब्सक्रादा बनकर निकलती है और क्रूड ओयल के दाम माइनस में देखने है या निचे की तरफ आने है तो उसकी मेरे को लगता मांग बनेगी नहीं को करना की ठरुड लगतार मिया जाए बेगा तोड़ चेऊज़ा से मजबूती है कि जड़ा सुड़ा से थिर्जेखन Kanai भी 50,000 को मूझे दिने है और जहां तब कुरूर आइल के माइनस जाने का सवाल है, यह बताना तो बहुत मुश्किल है कब जाएगा या नहीं जाएगा, बट एक्सपारी वाले दिनियों में नजारा देखने को अगर मिला तो मैस्टा है, अभी तो बहुत बताना मुश्किल है कुरूर के बारे में कि म सवाल पूछना चाहते हैं, पूछिए, जी सिंग साब पूछिए, अच्छा लगता है इंसे संपर हमारा तूट गया है, लेकिन ये नैचुरल गैस के उपर सवाल पूछना चाह रहेते, सचीन बताए, नैचुरल गैस पर इनका सवाल है, क्या ये कॉंटर अभी ट्रेट के सकते हैं, हलेकि नैचुरल गैस के इंदर एक रेंजबाव मोमिन्टम है, डाउनसाइड में 140 और अपसाइड में 148-150 की रेंज में ही ट्रेट हो रहा है, तो मुझे लगते है कि एक बार शॉर्ट पॉटीट के असपास से इनिशेट कर सकते हैं, अपसाइड में एक इनको जुरू रखना होगा, जो कि 152 कर आएगा, और डाउनसाइड में मुझे लग रहेगा, और 140 के लेवल जो है नैचुर के इस वापस से दिखाएगा, ठीक है, अगला सवाल है, राजेश का दिल्ली से, पूछिए राजेश जी, साड़े 800 पर आपने बेचा है पांट लॉट, आजी, राजेश जी, ठीक है, राजेश जी, 850 के बाव पर इन्होंने पांच लॉट करूड बेचा है, बहुत हिमत का काम किया है, इन्होंने तो ट्रेट करके करूड में, अब जब इन्होंने इमत कर ली है, तो अब आप इन्होंने ये बताइए कि अभी करना क्या है इंको? तो वहीं स्टॉपना सभी बनता है, एक हजार दस के उपर अगर बजार सस्टेन करता है, तो ये अपनी शॉट पोजिशन को क्लोज करेंगे। ठीक है, ओके, और अब वक्त है रैपीड फायर राउंड का. राजीब जी, आपकी पहली रैपीड फायर कॉल? कॉपर में देखवाली के ड्वाइज होगी, 407 अपर में स्टॉप लॉस 410 का रखना है, 402 का डाउंट. ओके, आपकी कॉल, सचीन? आपकी आखरी कॉल, गोड में विक्वाली की चला होगी, 46,000 रुपे में, टॉपलाश 46,150, टार्गेट 45,800, और 45,500 के नीचे सस्टेंग किया, तो 45,400 भी रखना है. ओके, बहुत शुक्रिया आप, राजीब जी आपका और सचीन जी आपका हमारे साथ जूरने के लिए, बताने के लिए, कि कमोडिटी में कहां पर कमाई के मौके बनेंगे. तो फिलाल, इस बुलेटिन में इतना ही.